इर्मयाह भविशवक्ता की पुस्तक अध्याय 28 फिर उसी वर्ष के अर्थात यहुदा के राजा सित्किया के राज्य के चोथे वर्ष के पाचों महने में अज्जूर का पुत्र हनन्याह जो गिबुन का एक भविशवक्ता था उसने मुझसे यहुआ के भवन में याजिको और सब लोगों के सामने कहा इसरायल का परमेश्वर सिनाओ का यहुआ यो कहता है कि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ डाला है यहुआ के भवन के जितने पात्र बाबुल का राजा नवुकदनेजर इस थान से उठाकर बाबुल ले गया उन्हें मैं दो भीतर फिर इस इस्थान में ले आउंगा और यहुदा के राजा यहोयाकिम का पुत्र यकुन्याह और सब यहुदी बंदुए जो बाबुल को गए है उनको भी मैं इस्थान में लवटा ले आउंगा क्योंकि मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ दिया है अभी ने हनन्याह नभी से याज को और उन सब लोगे सामने जो यहवा के भौन में खड़े हुए थे कहा आमिन। यहवा ऐसा ही करे जो बाते तुने भविश्वानी करके कही हैं कि यहवा के भवन के पात्र और सब बंधुए बाबुल से इस्थान में फिराएंगे। उन्हें यहवा पूरा करे तो भी मेरा यहा वचन सुनो जो मैं तुम्हें और सब लोगों को कह सुनाता हूँ। जो भविश्वक्ता प्राचिनकाल से मेरे और तेरे पहले होते आये थे उन्होंने तो बहुत से देशों और बड़े-बड़े राज्यों के विरुद्ध, युद्ध, विपत्ति और मरी के विशय भविश्यवानी की थी। जो भविश्यवक्ता कुशल के विशय भविश्यवाने करे जो जब उस वात का पुरा हो तब ही उस भविश्यवानी के विशय यह निश्चे हो जाएगा कि यह सचमुच यहवा का भेजा हुआ है। तब हनन्याह भविश्यवक्ता ने उस जुए को जो इर्मयाह भविश्यवक्ता की गरब्दन पर था उतार कर तोड़ दिया। और हनन्याह ने सब लोगों के सामने कहा यहवा यो कहता है कि इसी प्रकार से मैं पूरे दो वर्ष के भीतर बावुल के राजा नवुक अद्नेजर के जुए को सब चातियों की गरदन पर से उतार कर तोड़ दूँगा। तब इर्मयाह भविश्यवक्ता चला गया। जब हनन्याह भविश्यवक्ता ने इर्मयाह भविश्यवक्ता की गरदन पर से जुआ उतार कर तोड़ दिया उसके बाद यहवा का यहवचन इर्मयाह के पास पहुचा। जाकर हरन्या से यह कहा कि यहवा यह कहता है कि तूने काट का जुआ तो तूड़ दिया परंतु ऐसा करके तूने उसकी संती लोहे का जुआ बना दिया है क्योंकि इस्रायल का परमिशुर सेनाओ का यहवा यह कहता है कि मैं इन सब जातियों की गर्दन पर लोहे का जुआ जाजा नदुखिद्देसर के आधिन रहे और इनको उसके आधिन होना पड़ेगा और मैदान के जीव जनतु भी मैं उसके वश में कर देता हूं और इर्मयाह नभी ने हनन्याह नभी से यह भी कहा कि हे हनन्याह देख यहवा ने तुझे नहीं भेजा तुने इन लोगों को छूटी आशा दिलाई है इसलिए यहवा तुझसे यो कहता है कि देख मैं तुझको पुथ्वी के उपर से उठा दूंगा इसी वर्ष में तू मरेगा क्योंकि तुने यहवा की और से फिरने की बाते कही है इस वच्चन के अनुसार हनन्याह उसी वर्ष के सात्यों महिने म मर गया इर्मयाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याए 28 इर्मयाह अध्याए 28 फिर उसी वर्ष के अर्थात यहुदा के राजा सित्किया के राज्य के चौत्य वर्ष के पाच्व महने में अज्जूर का पुत्र हनन्याह जो गिबोन का एक भविश्वक्ता था उसने मु यहोवा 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 के बाबुल के राजा के जुए को तोड़ डाला है। मैंने बाबुल के राजा के जुए को तोड़ दिया है। यहोवा की यही वानी है। जो मैं तुम्हें और सब लोगों को कह सुनाता हूँ। मुच्मुच यहोवा का भेजा हुआ है। तब हनन्याह भविशवक्ता ने उस जुए को जो इर्मयाह भविशवक्ता की गरब्दन पर था। उतार कर तोड़ दिया। और हनन्याह ने सब लोगों के सामने कहा। यहोवा के यह कई तो